Hello dear, ये मंगलवार की शाम है। आज ही वहाँ से आई थी चूड़ी मार्केट से, कदम कुआँ से। उसके बाद जो कुछ भी लिया था आप लोगों के साथ शेयर किया मैंने और उसके बाद सामान लाकर मैंने यूँ ही रख दिया। उसके बाद सीधा यहाँ पर आ गई थी ठेकुआ पिरकिया बनाने। तो मम्मी जो है आटा निकाल रही है। इसी रूम में पहले इस रूम को झाड़ू देकर पोंछ लिया। वो निशा आती थी काम करने के लिए, अभी वो भी आना बंद कर दिए क्योंकि उनके बच्चे की तबीयत ख़राब हो गई है और अभी तो मेरे घर की भी स्थिति बहुत ख़राब है। मम्मी का अब आई जी I am S छोड़कर रूबन में आ गई, दिखा, रूबन में दिखाया तो रूबन में ऑपरेशन वगैरह का डेट भी मिल गया है, आगे मैं आपको बता दूँगी। तो यहाँ पर फटाफट हम लोग लग गए काम में और सामने में टीवी चल रहा था जिसमें कि अनिरुद्ध जी महाराज का प्रवचन दे रहा था। तो यहाँ पर मम्मी ड्राई फ्रूट्स मैंने काटा, मम्मी उसको मिला रही है, इतना गुड़ मम्मी खरीद कर रखी है। जितना देर मैंने आपके साथ सामान शेयर किया उतना देर में मम्मी बहुत कुछ कर लिया था। इस बार गुड़ का बनाऊंगी ठेकुआ और खोए का तो हर बार क्या बनाती हूँ। इस बार थोड़ा सा मन लगने वाला है। फेसबुक पर अगर आप लोगों ने मुझे देख लिया होगा मेरे पिक को तो समझ गए होंगे कितने अच्छे से सेलिब्रेट किया था। मम्मी को भी बहुत ही अच्छे से रेडी किया था, बिल्कुल आराम से, क्योंकि इस बार पूरा दिन भर का मुहूर्त तीज का था। तो तीज वाला ब्लॉग भी ज़रूर देखिएगा, अगला ब्लॉग वही आने वाला है। तो आज तो मैंने बता दिया मंगलवार की शाम है, तो गुरुवार को तीज था। अगर बुधवार को मैं बनाती तो और परेशान हो जाती, क्योंकि बुधवार को मुझे मेहंदी भी लगाना था, बहुत ज़्यादा काम एक साथ हो जाता है। इसीलिए आज मैं बनाकर इसको रख दूँगी, पूरी तरह से निश्चिंत हो जाऊँगी। फिर मुझे बुधवार को यानी कि कल मार्केट जाना है, क्योंकि अभी बहुत सारा सामान जैसे कि डलिया हुआ बांस का, और भी मम्मी के लिए साड़ी नहीं लिया था। मम्मी इस धोखे में थी कि मैं अखंड साड़ी लेकर आई हूँ, उसके बाद फिर बोली लेकर नहीं आई हूँ। मेरे पास कई अखंड साड़ियाँ हैं, लेकिन मम्मी बोली क्या एक तो उसमें ब्लाउज मैंने नहीं बनाया था, ब्लाउज बनाई थी एक दो का, तो मम्मी को ब्लाउज नहीं आ रहा था। मम्मी भी बिना ब्लाउज का ज़्यादा पहनना पसंद नहीं करती है। तो मम्मी बोली कि नहीं इतना भारी भारी मैं पहनूंगी नहीं। तो हम तो मैंने कहा कि मैं अभी ला देती हूँ। मम्मी बहुत मना करने लगी नहीं मेरे पास सिल्क साड़ी है मैं वही पहनूंगी। लेकिन मेरे हस्बैंड बोले नहीं मम्मी का साड़ी ला के दो। मम्मी इसीलिए मना कर रही थी कि समझ रही है अभी हम लोग भी बहुत परेशानी में हैं, लेकिन और भी बहुत सारा सामान लाना था। फल वाले तो पहुंचा ही देंगे फल घर पे, लेकिन बहुत सारा सामान मुझे लाना था। तो क्या क्या लाऊंगी बुधवार को वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स भी फ्राई हो गया है, खोआ भी डाल दिया है कढ़ाई में, मम्मी इलायची कूट रही है और बाबू अब अपना गेम देख रहा है। जब तक मम्मी उधर खोआ वगैरह ठंडा होता है, इलायची वगैरह मम्मी कूटती, तब तक मैं किचन आ गई हूँ। किचन का सारा काम निपट गया है, कुछ भी जूठा सकड़ी नहीं है। चाहती तो किचन में भी मैं कर सकती थी, लेकिन इसीलिए नहीं किया कि यहाँ खड़ा होकर करना पड़ेगा और मम्मी के साथ प्रॉब्लम है, उतना देर खड़ा रहेगी तो परेशान हो जाएगी। रह तो जाती है, लेकिन मुझे लगा कि आराम से बैठ के टीवी देखते हुए कर लेते हैं।
तो बेहतर होगा क्योंकि बारिश का मौसम है, बारिश भी हो रही थी तो किचन में हवा भी आती थी, इसीलिए सोचा वहीं पर बैठ के कर लेते हैं। अच्छा भी लग रहा था क्योंकि फिर यहाँ करने के बाद यहाँ पूरा साफ़ करिए, फिर खाना में लगिए, इससे क्या है कि वहाँ पर कर लेंगे आराम से, उसके बाद यहाँ खाना बनाने आ जाएँगे। तो अभी मैं खोआ में डालने के लिए चीनी को पीसने आई हूँ क्योंकि चीनी पहले से पीस कर नहीं रखा था। तो चीनी पीस लूँगी और उसके बाद फिर मम्मी बोली जब तक खोआ वगैरह ठंडाएगा, चीनी वगैरह मिला के मैं निकाल दूँगी, तब तक तुम अच्छे से दो कप चाय बना लेना। क्योंकि चाय वाय पी के फ्रेश हो जाएँगे, एकदम अच्छे से मूड फ्रेश हो जाएगा। मार्केट से आने के बाद तो आ, ये कर लिया था, नाश्ता वगैरह कर लिया था, एक बार चाय पी ली थी, लेकिन अब थोड़ा सा शाम के सात बज रहे हैं, मेरे हस्बैंड नौ बजे तक आएँगे तो अभी काफ़ी समय है। तो आज मैंने ये टारगेट रखा है ठेकुआ पिरिकिया दोनों एक ही दिन कर लूँगी, बना लूँगी ताकि इस काम से निश्चिंत ही हो जाऊँ। इस बार तो मुझे सीने का कोई झमेला नहीं लगा, मैंने पहले से ही ब्लाउज़ तैयार करके रखा था, जो कि आप लोगों को दिखाया भी। आप लोगों का कमेंट नहीं आया है कि वो ब्लाउज़ कैसा लग रहा था। तो यहाँ पर मैंने चीनी को पीस लिया, अब मैं चाय बनाऊँगी। तो डियर कैसे हैं आप लोग? आप सबको तीज की शुभकामनाएँ। तो आप लोगों ने तीज तो कर लिया होगा, ब्लॉग दो चार दिन लेट से पहुँच रहा है, फिर भी आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। आप लोगों ने तीज किस तरह से मनाया था कमेंट कर बताइएगा। और आप देख रहे हैं Achivementinall, मैं हूं आपके साथ नम्रता। चैनल पर नए हैं चैनल करिएगा सब्सक्राइब, वीडियो पसंद तो आएगा ही आएगा, तो वीडियो को करिएगा लाइक। काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें मैं इसमें शेयर करती रहती हूँ। Achivementinall यानी हर चीज़ से जुड़ा हुआ चीज़ मैं इस पर दिखाती हूँ। मुझे भी मन लगता है आप लोगों से बात कर लेती हूँ, हर चीज़ शेयर करती हूँ, आप लोग भी ज़रूर इंजॉय करते होंगे। तो यहाँ पर मम्मी कुछ पूछ रही है, तो अब मैं यहाँ पर चाय बना लेती हूँ। ये सब जो पर्व होता है तीज बरसात, इसमें क्या होता है परिवार के साथ करना चाहिए। कई औरतें एक साथ मिलके करती है तो कोई एक काम किसी के ऊपर नहीं पड़ता है और बहुत मन लगता है। आप किस तरह का साड़ी ले रही हैं, किस तरह का चूड़ी ले रही हैं, बहुत अधिक भी अगर आप थके हैं तो भी मतलब आप लोगों को आपको थकान महसूस नहीं होगा अगर आपके परिवार आपके साथ हैं। लेकिन जब लोग नहीं रहते हैं तो मैं तो अकेले ही करती हूँ। आप लोगों को मैंने दिखाया है, एक बार और मम्मी के साथ किया था तो उस समय शायद मैं ब्लॉगिंग नहीं करती थी, तो लेकिन वो फेसबुक पर वो फ़ोटो है मेरा। तो अभी मम्मी है तो काफ़ी मन लग रहा है क्योंकि आज देखिए आज मंगलवार के शाम में मैं बना लूँगी, कल बुधवार है, कल मैं मार्केट जाऊँगी, कल हम लोगों में दाल चावल चक्का वगैरह बहुत कुछ बनता है खाना, और नया कपड़ा नया साड़ी, मतलब अखंड नहीं लेकिन साड़ी वाड़ी पहन के पैर वैर रंगा के पायल जो भी जब नई शादी होती है पहला तीज होता है उसमें तो बहुत अच्छे से होता है। उसमें तो मैं दिल्ली में थी अपने पहले तीज में, और उसके बाद फिर मैं जब भी करती हूँ तो इस तरह धूमधाम से करती हूँ।
और कभी जब ज़्यादा थक जाती हूँ तो मेहंदी लगवाने चली जाती हूँ, जैसा कि आप लोगों के साथ शेयर किया है। और अभी चूँकि मम्मी है तो मैं सोच रही हूँ इस बार घर में ही लगा लूँ, अब जैसे लगाऊँ, क्योंकि पूजा वगैरह काफ़ी कुछ घर में करना पड़ता है।
टीवी भी चल रहा है, बाबू गेम देख रहा है, इधर चाय, उधर मम्मी बना रही है। अभी बस खुआ पूरा मावा जो है उसमें सूजी मिला के रख दिया है, ठंडा होने के लिए मैदा भी मिला दिया है। एक बार पहले सारा पूड़ी मैं बेल लूँगी, उसके बाद भरूँगी, फिर तलूँगी। हर बार आप लोगों ने पिछला देखा होगा बरसात का या और भी किसी चीज़ का, मैं करते जाती हूँ और तलते जाती हूँ, लेकिन इस बार कुछ अलग तरीके से करूँगी। मदद तो मिल ही रहा है, मम्मी है। तो चाय बना लेते हैं पहले थोड़ा सा, फिर।
इस तरह से क्या होता है कि जैसे कि आज वही बताया मैंने, आज मंगलवार है, कल मार्केट जाऊंगी और फिर बुधवार के सुबह, गुरुवार के सुबह जब तीज जिस दिन होता है तो हम लोग में ओटगनमा होता है। आप लोग भी जानते ही होंगे, कई लोग बिहार में ये सब व्रत होता है और सबको ये पता होता है। तो सुबह सुबह तीन बजे उठ के दही चूड़ा खाया जाता है, बहुत उस समय रस्म किया जाता है। तो वो सब मैं आपको दिखाऊंगी अपने अगले ब्लॉग में, प्रयास करूंगी। तीज का ब्लॉग बिल्कुल भी मिस मत करिएगा, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अच्छे अच्छे ब्लॉग को देखने के लिए। तो यहाँ पर मम्मी को मैंने चाय दे दिया है, मैं भी चाय लेकर बैठ गई हूँ। अब हम लोग आराम से पहले चाय पी लेंगे, तब तक हमारा मावा भी ठंडा हो जाएगा। मैदा जो मैंने मिलाकर टोपिया के नीचे ढका है वो भी अच्छे से फूल जाएगा पूरी तरह से, बीस मिनट कम से कम फूलना चाहिए। और यहाँ पर हम लोगों का चाय वाय कंप्लीट हो गया है। तो ये बोल रहा था मेरा बेटा, कब बनाओगी, कब खाने दोगी, तो बच्चे से बड़ा कोई भगवान नहीं होता। तो बनाकर साइड में रख लेती हूँ जितना भी मतलब रखना होता है एक डब्बे में। बाकी अब घर में छोटा बच्चा है तो आपको देना होगा, कितना देर बच्चे को आप समझा सकते हैं। तो अभी गैस वगैरह पूरी तरह से बंद है, सब कुछ ठंडा है, इसीलिए बाबू पास में बैठा है। लेकिन जब तलने लगूंगी तो बाबू को हटा दूंगी। यहाँ पर मैंने वो साठ होता है जो कि पूड़ी में लगाया जाता है, उसको मैंने मिला लिया, मैदे और पा, पानी से बनाया जाता है, तो कटोरे में मैंने उसको मिला लिया। और अब मैदा मिला रही हूँ, इसका छोटा छोटा लोई कर दूँगी, बिल्कुल अच्छे से मिला के लोई कर दूँगी। और उसके बाद फिर पूड़ी एक साथ बेल लूँगी। मैदा को मिलाने में भी काफ़ी तरकीब होता है, कैसे घी डालकर आप मिलाते हैं, कैसे करते हैं, किस तरह से आ, कितनी मोटाई का आप पूड़ी बनाते हैं। और यहाँ पर अब मैं कढ़ाई में घी डाल दूँगी। पूड़ी भी मैंने एक साथ सारे पूड़ी को बेल लिया है और एक बार कढ़ाई में छः सात पिरकिया आएगा तो इतना मैंने भर लिया। उसके बाद मम्मी उधर भर रही है। अब मैं कढ़ाई में सारे पिरकिए को डालते जाऊंगी और ये मध्यम आंच में पकेगा तो इस तरह से पिरकिया भर के रख दिया है। खोए का पिरकिया अगर आप बनाइए तो आप लोग भी जानते हैं कम भरा जाता है, नहीं तो वो फूल जाता है।
लेकिन मैंने थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा भर दिया था, क्योंकि मुझे वो पिचका पिचका, चिपटा चिपटा पिरकिया अच्छा नहीं लगता है तो फटने का भी डर था। मम्मी तो कह रही थी, अगर घी में फटा तो सब खोआ निकल जाएगा, तुम्हारा घी भी बर्बाद हो जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था और ये जो टेढ़ा मेढ़ा वीडियो देख रहे हैं, इसको भी इंजॉय करिए। ये मेरा बेटा वीडियो बना रहा था हाथ में मोबाइल लेकर के। तो यहाँ पर मैंने सारे पिरकिया को डाल दिया है और एक घानी चूँकि इसको बिल्कुल मिडिल फ्लेम मीडियम फ्लेम पे बनाना होता है, बिल्कुल मध्यम आँच में।
मध्यम।
तो यहाँ पर मध्यम आँच में इसको छोड़कर और फिर जितना पिरकिया बचा था दोनों ने मिलके भर लिया। उसके बाद जब तक मैं तलते गई तब तक मम्मी क्या की ठेकुआ का आटा मिलाई। और ये देखिए इस तरह से सारा पिरकिया बिल्कुल फूल गया है, अच्छे से पक गया है मीडियम फ्लेम पर। और तब तक मम्मी उधर ठेकुआ का आटा बना रही, मिला रही है, क्योंकि चाहे मैदा आप मिलाइए, चाहे ठेकुआ का आटा मिलाइए, सब में आपको बहुत अधिक समय देना पड़ता है, अधिक घी दे करके आटा के मात्रा के अनुसार। और ये देखिए बिल्कुल टू पर रखकर बिल्कुल मीडियम फ्लेम में मैं इसको पका रही हूँ। तो इस तरह से आज ठेकुआ पिरकिया बनाया, किचन तो पूरा समेटा था, आप लोगों ने देख भी लिया। तो उसके बाद यहाँ पे ठेकुआ पिरकिया बनाने के बाद किचन चलूँगी, वहाँ खाना बनाऊँगी, क्योंकि खाना भी बनाना ज़रूरी है भाई। औरत अगर घर में रहती है तो कुछ भी खाकर काम चला लेती है, लेकिन अब तो मैं बहुत डर गई हूँ, क्योंकि मम्मी का भी स्टोन निकल गया है। चूड़ा मूढ़ी ये वो तो खाती ही नहीं हूँ, डर लगता है मुझे भी खुद। और यहाँ मम्मी ठेकुआ का आटा मिला रही है, तो चूँकि मम्मी उतना झुक नहीं सकती है, पेट बड़ा है तो वो ड्राम पर रख कर मिला रही है। और इधर इतना पिरकिया है। उसके बाद अगले दिन मैं मार्केट चली गई थी, तो ये मैं शेयर करूँगी आपको कल के ब्लॉग में। ये अगले दिन का दिखा रही हूँ, बुधवार का। पिरकिया वगैरह बनाकर मैं आ गई थी किचन और खाना पीना बनाकर अगले दिन खाना पीना खाकर मार्केट गई थी मम्मी का साड़ी लेने। तो ये देख लीजिए, यहाँ पर मैंने पसंद किया था, तो किस तरह का साड़ी लिया, क्या लिया और क्या कुछ ख़रीदा पूजा के लिए, अपने लिए क्या ख़रीदा, क्योंकि बहुत कुछ ख़रीदने वाली थी मैं और बहुत कुछ मैंने ख़रीदा है। तो ये सब मैं आपको अपने अगले ब्लॉग में शेयर करूँगी। तो उम्मीद करती हूँ आपने एंजॉय किया होगा। अगर आप लोगों ने एंजॉय किया होगा तो ज़रूर कमेंट कर बताइएगा डियर। ये साड़ी मैंने खुद के लिए पसंद किया था, लेकिन इसमें थोड़ा छेद निकल गया था, तो लिया कि नहीं लिया ये सब कुछ आपको अगले वीडियो में बताऊंगी। तो अपना ध्यान रखिएगा। मिलती हूँ आपसे अपने अगले ब्लॉग में। Bye bye dear, bye bye, love you all.